जय शनितेव कन्याराशी वालों साल दो हजार चौबिस लिश्चत रूप से आपके जीवन में एक अविस्मर्णिय वर्ष साबित होने वाला है इस साल की जो घटनाएं है वो आपके व्यक्तित्व पर आपके करियर पर आपके रिष्टों पर एक अमिट छाप छोड़ने वाली है और साल दो हजार चौबिस के पहले ही छे महीनों में आपको छे बड़े सप्राइजर्स मिलने वाले हैं ग्रहों की चाल की क्या विशिश्क्रिपा आपके उपर बनने वाली है यही बताने के लिए मैं स्वामी राजशी आज कन्या राशी का जन्वरी से लेकर जून दो हजार चौबिस का राशी फल लेकर आया कन्या राशी वालों साल दो हजार तेईस में कई बार आपने ऐसा महसूस किया होगा कि चीजे उस हिसाब से नहीं हुई उस तरीके से नहीं हुई जिस तरह से आपने सोचा था हमारे सभी जो कन्या राशी वाले होते उनकी एक विशेश्टा होती है कि वो बहुत ही क्यालकुलेटिव और फ्यूचर के बारे में सोचने वाला उनका सभाव होता है इस समय पर भी जब आप इस वीडियो को देख रहे है तो आपके मन में निश्चित रूप से ये चल रहा होगा कि मैं इस वीडियो को देखने के बाद ये करूँगा कल मुझे ये करना है परसो मुझे वहाँ जाना है तरसो मुझे इससे मिलना है तो इस समय पर भी जब आप ये वीडियो देख रहे हैं, उस समय पर भी आपके मन में हजारों विशार चल रहे हैं, हजारों तरेटे प्लान्स चल रहे हैं, अपने जीवन में अनिक अनिक जो घटनाए हो रही है उसको लेकर आपका क्या भ्याशन होने वाला है, उसके बारे में आप में ही प्लान कर रहे हैं और कई बार चीजे उस तरह से नहीं होती हैं जिस तरह से आप सोचते हैं और कई बार आपको इसकी विजह से निराशा भी हात में लग सकती है ये घटनाएं आपके रिलेशनशिप्स में हो सकती है ये घटनाएं हो सकता है आपने अपने करियर में अन सराय हैं क्योंकि ग्रेहों की चाल ही कुछ इस तरह से थी कि कन्या राशी को उसने फेवर नहीं किया परन्तु साल 2024 एक डिफरेंट वर्ष है एक नया वर्ष है और यहां पर ग्रेहों की कुछ विशेश क्रिपा कन्या राशी वालों पर पहले ही 6 महिनों में पढ़ने वाली है और उसी से आपको अवगत कराने मैं स्वामी राजशी आपके सामने आया हूँ हो सकता है कि आपके मन में अभी भी उन घटनाओं को लेकर निराशा है इसलिए मैं आपके सामने एक शायर के कुछ अलफाज पढ़ना चाहूँगा और आपसे भी ये कहूँगा कि एक बार अपने जीवन पर reflect back कीजे सोचेगा तो निश्चत रूप से जो मैं अब आपसे कहने वाला हूँ वो आपको एकदम सच पतीत होगा कितना भी पकड़ लो पर ये फिसलता जरूर है सहाब इसे वक्त कहते हैं ये बदलता जरूर है तो चाहें साल 2023 कैसा भी क्यों ना रहा हो मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि साल 2024 के पहले 6 महीने आप के लिए बड़े ही विशेश बड़े ही खास प्रतीत होने वाले हैं साबित होने वाले हैं अपॉर्चुनिटीज का एक अपार समंदर आप कन्या राशी वालों के लिए वेट कर रहा है सबसे पहले मैं कन्या राशी के करियर राशी फल की चर्चा करना चाहूंगा करियर में अपने नौकरी को लेकर व्यापार को लेकर क्या-क्या आपके जीवन में इस्तितिया उत्पन होने वाली है पहले छे महीनों में उससे आपको अवगत कराना चाहता कन्या राशी वालों के लिए करियर की दृष्टी से दो ग्रहे बहुत महत्वपूर है जिनकी विशेश क्रिपा से आपका करियर साल दोहजार चौबेस के पहले छे महीनों में चमक सकता है वो दो ग्रहे हैं सबसे पहले हमारे बुद्ध देपा जो की कन्या राशी के स्वामी है और कन्या राशी के दशंभाव को भी कंट्रोल करते हैं दूसरे हैं हमारे शनी देव जी अब साल दोहजार चौबेस में जनवरी में इन दोनों ग्रहों की विशेश क्रिपा आप सभी कन्या राशी वालों के उपर बनी हुई है जनवरी में अपार अपॉर्चुनिटीज करियर को लेकर आपके सामने आने वाली है और ये बहुत समय तक नहीं रहेंगी अपॉर्चुनिटीज आपके सामने इसलिए जरा सा भी आलस नहीं करना है मुझे मालूम है बहुत सारे आप मेंसे जो लोग वीडियो देख रहें सोच रहें इस समय पर ठंड बहुत है हमारा तो मन ही नहीं करता है रजाई से निकल कर बाहर जाएं कंबल से निकल कर बाहर जाएं तो मैं आपको यही सला दूँगा दिखो कन्या राशी वालों समय आ आपको दिख रही है आपके सामने है तो इन्हें लपक लो इन्हें अपने हाथ से मत जाने तो क्योंकि वक्त बहुत तेजी से बदल रहा है मुझे यहां पर बहुत तेजी से चीजे बदलती हुई नजर आ रहे हैं क्योंकि फरवरी मार्च अपरेल में यह अपॉर्चुनि साबित होंगे जहां पर आप हाथ मलते रह जाओगे खाक चानते रह जाओगे पर कोई opportunity आपको नहीं मिलेगी interview की हो जाए चाहे अपने व्यापार को खोलने की हो जाए या अपने व्यापार को बढ़ाने की हो जाए इतनी सारी चुनोतियां आपके सामने आएंगे इतनी distractions आपके सामने आएंगे कि आप कोई action ही नहीं ले पाएंगे आप confused हो जाएंगे पूरे तरीके से तो ये पूरे पूरे संभावनाय मुझे बनती हुई दिखाई दे रही यानि कि January का महिना बहुत अच्छा है करियर की दृष्टी से व्यापार की दृष्टी से आपके business की दृष्टी से जो आप decision लेना चाहेंगे निश्चत रूप से वहाँ पर आपको progress जरूर दिखाई देगी interview के लिए जाएंगे तो वहाँ पर select होने के chances बहुत अधिक दिखाई दे रहे हैं आप अपने व्यापार से संब्देद कोई decision लेना चाहते हैं तो मुझे दिखाई दे रहे हैं कि वो एक बहुत ही progressive बहुत ही अच्छा बहुत ही thoughtful बहुत ही effective decision आप इस समय पर ले पाएंगे जो आपके व्यापार की growth जरूर करेगा और जो लोग नई product line लेकर आना चाहते हैं मैं customers को tap करना चाहते हैं मैं markets को tap करना चाहते हैं नई geographies को tap करना चाहते हैं उनके लिए भी January 2024 बहुत अच्छा समय साबित होगा परन्तु February March और April के अंदर चुनौतिया ही चुनौतिया आपका इंतजार कर रही है एक उल्जन खतम होगी दूसरी उल्जन में फज़ जाएंगे दूसरी चुनौति हटेगी तो तीसरी चुनौतिया आपके सामने already खड़ी होगी कुछ सरकार के ऐसे decisions हो सकते हैं परिवर्तन हो सकते हैं फैसले हो सकते हैं जो आपके व्यापार में कुछ अठचन ला दें कुछ रोड़ा अठका दें कुछ compliance में आप फ़र्ज जहें जिस वज़े से business को बढ़ाने की दिशा में तो आपका विचार भी नहीं जा पाएगा इन चौनौतियों से आप बाहर निकलेंगे माई के अंत में तब कहीं जून में जाकर वापिस stability आएगे तो करियर नौकरी व्यापार सभी की दृष्टी से सबसे अच्छा समय आपके लिए जन्वरी और उसके बाद मुझे जून 2024 दिखाई दे रहा है बाकी बीच के समय में कई सारी चुनौतियां आपके सामने आने वाली हैं पहले से सजग हो जाओ सचेत हो जाओ अभी से प्लान करोगे क्योंकि आप तो वैसे भी calculators वभाव के हो तो निश्चित रूप से जब ये चुनौतिया आपके सामने आएगी तो कुछ ना कुछ आप उसके अगेंस्ट में कर पाओगे जिससे कि आपका व्यातार उतना ना प्रभावित हो जिससे कि आपकी नौकरी उतनी ना प्रभावित हो फिर भी अगर आपमें से कोई ऐसा कन्याराशी वाला है जो ये महसूस कर रहा है कि 2023 के बाद 2024 में भी मेरे साथ कुछ नहीं हो रहा, मैं अपने करियर में बिल्कुल ग्रोथ नहीं कर पा रहा हूँ, नौकरी का इंटर्व्यू देने जाता हूँ तो मुझे सलेक्ट नहीं करता है, या फिर अपना व्यापार चलानी की कोशिश कर रहा कस्टुमर्स मिलते हैं, मैं सौदा कर भी लेता हूँ, तो फिर पेमेंट टटक जाता है, पेमेंट भी मिल जाता है, तो फिर मेरे कर्चे इतने जादा है कि मुझे बचता ही कुछ नहीं है, बरकत ही नहीं हो रही है, तो एक बार अपनी जन्म कुंडी का विशलेशन मुझ स यानि कि स्वामी राजरिशी से सरूर करवाएं, क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ, क्योंकि देखें, हो सकता है आप इस समय पर किसी विपरीत महादशा में, किसी विपरीत ग्रह की अंतरदशा में चल रहे हो, हमारी कुंडली के कुछ ऐसे भाव होते हैं, कुछ ऐसे उसमें ग् निभारे होते हैं, जैसे कि 3rd house के स्वामी हो गए, 6th house के स्वामी हो गए, 8th house के स्वामी हो गए 12th house के स्वामी हो गए तो ये हर समय आप से शत्रुता निभारे होते हैं अगर आप इनकी महादशा वे इनकी अंतर दशा में चल रहे हो तो निश्यत रूप से चुनौती आपके सामने आएंगी जो आप करना चाहोगी वो नहीं कर पाओगे बार बार अडचन, बार बार विफलताएं आपके confidence को down करेंगी उस समय पर हमें इनके लिए कुछ ना कुछ उपाय करने पड़ते हैं तो मैं आपकी जनकुणली का visualization करकी यही आपको बताऊंगा कि भई ये अडचन इस वाले ग्रह की वज़े से आ रही है जब सबसे पहला step क्या होता है किसी भी problem को solve करने का वो होता है problem identification यानि कि भई अरचन क्यों है problem क्यों है problem क्या है कौन से ग्रह की वज़े से आ रही है जब हमने problem identify कर लिया अब हम समझेंगी कि कैसे उस problem को तूर किया जा सकता है तो उसके ने मैं कुछ effective वैदिक जोतिश के remedies आपको दूँगा कुछ ऐसे आपको remedies बताऊंगा उपाय बताऊंगा जो आप अपने रोज मर्रा के जीवन में कर सके मेरे यहां पर हम लोग ऐसे remedies नहीं बताते कि भई शम्चान चले जाना और वहां से बहुत उठालाना अपने माते पर लगाना ऐसे कोई भी remedies हम आपको नहीं बताते हैं या फलां की बली दोगे तो इससे तुम्हारा काम बनेगा ऐसे किसी भी प्रकार के जो remedies हैं या उपाय हैं वो हम आपको कभी नहीं बताते हैं ना तो यह remedies काम करते हैं इन में आप समझिए इस तरह के जो remedy होते हैं उसमें तमोगुण होता है अगर कोई ये remedy आपको बता रहा है तो हो सकता है बहुत short term में आपको शायद relief मिल जाए परन्तु long term में तमोगुण होने की वज़े से ये remedies केवल और केवल आपको नुखसान पहुचाएंगे आपके bad करमा को आपके पाप के घड़े को बढ़ा देते हैं तो तमोगुण से संबंद रखने वाली कोई भी remedies आप ना करें आपकी remedies जादतर सातविक होनी चाहिए पुजापार से संबंदित होनी चाहिए या फिर ये जैसे हमने रतन धारन किये हैं उस तरह से आप जो remedies होती हैं ये सातविक remedies हैं या फिर आप राजसिक remedies कर सकते हैं जिसमें रजस गुण होता है आपको ये दोनों remedies करना ही allowed है अगर आप तामसिक remedies करती हैं या तमोगुण से भरपूर remedies आप करते हैं जिसमें तमोगुण की मातरा जादा है तो निश्चित रूप से शौट टर्म में भले ही आपको फाइदा हो जाए परन्तो लॉंग टर्म में आपका कर्मा इतनी बुरी तरीके से प्रभावित होगा कि आप से चीजे संभाले नहीं संभलेंगी जो प्रॉब्लम है वो कई गुना बड़ी होकर आपके जीवन में लौट कराएगी जिससे फिर आपको कोई भी नहीं बचा पाएगा तो यहीं में भी आपको सला है कि जो भी आप रेमेडीज करें जो भी उपाय करें उसमें साटविक या फिर राजिसिक गोड होना चाहेगी जो भी मैं आपको रेमेडीज बताऊंगा मैं आपको सेकंड स्टेप के बारे में बता रहा था कि भई आप ये रेमेडीज करेंगे और फिर उसके बाद दो से तीन महीने के अंदर मिश्चित रूप से आपको अपने जीवन में प्रभाब दिखाई देगा तो फर्स स्टेप है प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन सेकंड स्टेप है प्रॉब्लम ट्रीटमेंट और थर्ड स्टेप है उसके बाद प्रोग्रेस या फिर आपकी प्रोब्लम का सल्यूशन तो जब आप मुझसे मिलते हैं तो मैं आपकी इन सभी स्टेप में मदद करता हूँ लगातार आपकी प्रोग्रेस को ट्रैक करता हूँ आपसे जुड़ा रहता हूँ ताकि जब तक समस्या दूर ना हो तब तक मैं आपको सजेस्ट करता रहूँ बताता रहूं कि अब ही minor सा change और कर लो जिससे तुम्हें और राहत मिल जाए तो अगर आप मुझसे अपनी जन्म कुंगली का विशलेशन कराके उपाय लेना चाहते हैं तो screen पर आप वह नंबर उपर संपर्क करके मेरा appointment आप लोग ले सकते हैं अपने appointment में मैं एक विशेश लोकेट भी आपको देता हूँ जिससे आपकी परिशानी जल्दी दूर हो जाए मंतर सिद्ध करके प्रांट पतिश्चित करके मैं आपकी नाम से तयार करता हूँ इसके साथ साथ हर महीने हमारे हाँ पर एक विशेश नवग्रह यग्य का आयोजन होता है उससे यग्य में आपके लिए पूजन करता हूँ आपके लिए आहुतिय प्रदान करता हूँ ताकि आपकी कुंदली में बैठे हुए जितने भी मेलेफिक प्लानेट्स है जो आपको नुकसान पहुचा रहे हैं वो अपना नुकसान कम कर दें अपना नुकसान रिडियूस कर दें और आपको शुबफल प्रदान करें आपको शुबफलों की प्राप्ति हूँ हमारे ऐसे कई सारे भक्ते हैं जिनको मेरे से जुड़ने के बाद हमारे शनीपीट मंदिर से जुड़ने के बाद अपने जीवन में अत्यदिक लाब की प्राक्ती हुई है उनके जीवन में बहुत बड़े बड़े परिवर्तन आये हैं ऐसे ही हमारे इंदोर से जुड़े हुए एक भक्त थे जिनका करियर सच्छा नहीं चल रहा था जिनका व्यापार अच्छा नहीं चल रहा था बार बार व्यापार में अडचन आती थी और वो अडचन उनके परिवार जनों की वज़े से आ रही थी जब वो हमसे जुड़े उ से संपल साला हमने उनकी जनकुंडी का विश्लेशन किया कुछ बहुत सरल से सिंपल से उपाय बताए जो उनोंने किये और कुछी समय में परिवार से जुड़ी हुई सभी अर्चने दूर हो गई व्यापार से जुड़ी हुई सभी अर्चने दूर हो गई आज वो अपनी जी वैदिक जोतिश हमारे हिंदू सनातन धर्म में कितनी ज्यादा शम्ता है कितनी ज्यादा पावर है वह आपका जीवन पूरी तरीके से बदलने में खिपेबल है तो एक बार वैदिक जोतिश को ज़रूरत आजमाएं चैस शनी देव गुरूजी शनी पीट को सभी गुरूजी उनों को में नमस्कार करते हुए और कहते हैं ना कि करता करे न कर सके गुरू करे सो होई साथ दीप नोखंड में गुरू से बड़ा न कोई अपन तस्षिष्य हैं उनके उनकी क्या महत्ता का वण्णन करे हैं वो गुरू हैं और गुरू ही रेते हैं बस मैं ताक कहना चाहता हूं और गुरू का गान तो कोई नहीं कर सकता छोटे मूँ बड़ी बात हो जाती है उसी के तरह गुरू जी मैं यहां इंदोर जिले से संजै चोधरी डकाचया निवासी हूं गाउं मेरा डकाचया है और मैं भी गुरू की शरण में गया जब जाके मुझे भी शान्ती मिली थोड़ी कहने का मतलब यह है कि हर किसी को अपने जीवन में कष्ट उठाना पड़ते हैं और कष्टों का सामना करना पड़ता है वह निवारण सिब गुरू ही कर सकता है और कोई नहीं कर सकता अपने माता पिता अपने को रस्ता दिखा सकते हैं पर जो गुरू जिस मारगों को दिखाता है वह गुरू ही है और गुरू ही सब कुछ कर सकता है इसलिए मैं मेरे गुरू से संतुष्ट हूँ और रजमी स्रिशी जी के सानिध्य में जो हमारे गुरू जी राजकुमार गुरू है मैं उनका शिश्य हूं और मेरा काम बहुत अच्छा से चल रहा है बस मैं यही केते हुए सब भी शक्ति पीट को धन्यवाद देता हूं और इसी काम के लिए अग्रसर रहें और सबका ही चाते हुए सबकी मनो कामना पूर्ण हो जैशनी देव चले अब मैं उन कन्या राशी वालों की बात करना चाहूंगा जो की competitive exams की तैयारी कर रहे हैं या फिर सरकारी नौकरियों की तैयारी कर रहे हैं या engineering या medical exams देने वाले हैं देखें साल 2014 में सबसे जादा जो आपकी सफलता की संभावनाएं बनी होई हैं वो एक बार जनवरी के end में बलेंगी अगर जनवरी के end में आपके exams हैं तो आपके उसमें success पाने के सबसे जादा chances मुझे नजर आ रहे हैं और उसके बाद मुझे नजर आ रहा है मई और जून के महीने में आपके उपर ग्रेहों की विशेश क्रिपा बनेगी अगर उस समय पर आपके exams हैं तो निश्चित रूप से ग्रेहों के आशिरवाद से जिसमें विशेश रूप से बुद्ध ग्रह और शनी ग्रह शामिल है आप अपने exams में अच्छा करेंगे अच्छे numbers लाएंगे, cut off list को clear करेंगे, interviews को clear करेंगे और सरकारी नौकरी प्राफ्त करेंगे तो सबसे अच्छा समय मुझे मैजून का नजर आ रहा है, इसके साथ साथ जिन्वरी के मद्धे में भी कुछ अच्छी संभावनाय दिखाई दे रही हैं हाला कि अगर अपरेल के समय में आपके कुछ exams हैं, तो उस समय पर success मिलने के chances मुझे थोड़े कम नजर आ रहे हैं कन्या राशी वालों के लिए अगर वो आप exact dates देखना चाहते हैं, जो आपके लिए सबसे lucky हैं किसी competitive exam में appear होने के लिए तो इसके लिए आप मेरी website shani temple.com slash lucky dash calendar पर जा सकते हैं और वहाँ पर जाकर आप कन्या राशी का lucky calendar देख सकते हैं ये lucky calendar आपके जीवन के सबसे जो important पहलू हैं उनके लिए मैंने release किया है वहाँ पर आपको दिखाए देगा शुब तारिक और अशुब तारिक और किसी भी शेत्र में सफलता प्राप्त करने के लिए तो अगर आप जो उस शेत्र से जुड़ा हुआ शुब काम है आपको नोकरी वीजा चाहिए तो नौकरी वीजा के लिए मैंने अलग से lucky dates बताई हुई है lottery share market में investment के लिए अलग से lucky dates बताई है ऐसे ही मैंने नया व्यापार खोलने के लिए अलग से dates बताई है job interviews के लिए अलग से dates बताई है तो अगर आप उन dates को follow करते हैं तो निश्चित रूप से आपकी सफलता के chances 75% से 95% तक बढ़ जाएंगे और उन तारीकों को आपको avoid करना है जिनको मैंने unlucky तारीकों की category में डाला हुआ है ये lucky calendar पूरे साल का मैंने already आपकी सहूलियत के लिए हमारी website पर release कर दिया है तो उस lucky calendar को follow जरूर कीजिए चली आप मैं बात करना चाहूंगा करन्या राशी के love relationship या फिर संतान प्राप्ति की संभापना की साल 2024 के पहले 6 महिनों में तो देखे इन दोनों ही चीजों का दो ग्रेहों से संबन्द है या दो planets इसके लिए सबसे important है एक तो आपके राशी स्वामी बुद्धेता दूसरी है आपके पंचम भाव के स्वामी वो है हमारे शनी देवजी क्योंकि वहाँ पर पंचम भाव के अंदर मकर राशी का भाव बनता है तो इन दोनों ग्रेहों की इस्तिती को अगर हम देखे तो सबसे जो आपके relationships के लिए अच्छा समय मुझे दिखाई दे रहा है एक तो माई की starting मुझे दिखाई दे रही है और दूसरा मुझे दिखाई दे रहा है जन्वरी का पूरा महीना तो ये दोनों महीने relationships के लिए बहुत अच्छे है इस समय पर आपकी mutual understanding मुझे बढ़ती हुई नजर आ रही है आप साथ में कुछ ऐसे experiences करेंगे आप साथ में कुछ ऐसे काम करेंगे कुछ ऐसी memories बनाएंगे जो आपके रिष्टों को मजबूत करती है ऐसे अनुभव आप दोनों को एक दूसरे के और करीब लेकर आएंगे जो भी व्यक्ति अपने जीवन में प्रेम की तलाश कर रहा है उनकी प्रेम की तलाश पूरी होने की सबसे जादा जो संभाना है वो भी मुझे जनवरी या फिर मई स्टार्टिंग में दिखाई दे रही है आपकी मुलाकात किसी ऐसे खास व्यक्ति से हो सकती है जिससे तुरंथ ही आप एक emotional और एक mental level पर connect करेंगे वो उनसे आपका जुडाव होगा लगाव होगा तो ऐसा कोई व्यक्ति आपके जीवन में आ सकता है और आपके जीवन से के उपर वो इक बहुत बड़ा प्रभाव भी डालेगा निश्चत रूप से ये सब घटना है मुझे एक जनवरी के अंदर और दूसरा मई के अंदर होती हुई नजर आ रही है ऐसे ही अगर आप मेंसे कोई कपल, हस्बेंड, वाइफ संतान प्राप्ति अगर आप करना चाहते हैं संतान की किलकारियां सुनने के लिए आप बेकरार हैं, बेसबर हैं तो फिर आपके लिए जनवरी का महिना और मई का महिना बहुत शुब साबित होगा संतान प्राप्ती की कोशिशों के लिए मैं आप लोगों के लिए प्रार्थना भी करूँगा कि आपकी ये इच्छा जल्दी पूरी हो और एक ऐसी संतान का आपके कुल में जन्म हो जो आपके गौरव को बढ़ाए और आपकी सभी जो मनते हैं वो जरूर पूरी करें आपका जो नाम है रोशन करने वाली संतान की प्राप्ती आपको जल्द से जल्द जरूर हो ऐसी हम प्राथना करेंगे अगर फिर भी आपको लगता है कि निरंतर प्रयासों के बाद भी संतान प्राप्ती आपको नहीं हो पा रहे हैं तो एक बार आप दोनों हस्बंड वाइफ को अपनी जन्म कुली हमारे शनीपीट मंदिन में जरूर देखाने चाहिए हो सकता है किसी एक पार्टनर की कुली में संतान प्राप्ती में कुछ चुनौतियां हो इसलिए हमें दोनों की ही कुली देखनी पड़ती है और दोनों में ही संतान प्राप्ती के योगों को मजबूर करना पड़ता है तो एक बार निश्चतुव से अपनी जन्म कुनली हमारे शनी पीट मंदर में मुझ से यानि स्वामी राजशी से या फिर हमारे गुरू जी से गुरू रजनी शिशी जी से आप ज़रूर दिख़ा लें और आप सभी दर्शकों को ये भी बताना चाहूंगा देखिए हमारा शनी पीट मंदर बाकी जोतिश केंद्रों से बहुत भिल हैं बहुत डिफरेंट हैं जब कभी आप यहाँ पर आते हैं तो सबसे पहले आपको हमारे मंदर में इस्थापित गनेश जी विश्नु जी करते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि आपको इनकी विशेश क्रिपा प्राप्त हो रोज इनकी पूजा पाठ अर्चन हम करते हैं रोज हम इनको भूग लगाते हैं ताकि इस मंदर में आने वाले प्रतिय भक्त की हर मुराद हर मननत ये पूरी जरूर करें इसलिए जब कभी आप अपॉइंटमेंट लेने आ रहे हो या फिर आप अपने लिए कोई रतन बनवाने आ रहे हैं या फिर अपनी परेशानी का उपाय पूछने के लिए हमारे जनता दरबार में आते हैं तो हम आपसे एक किलो मिठाई का परशाद बंगाते हैं ताकि हम सभी भगवान की आप अपनी मनत उन से मांग सकें तो इसलिए कवी बार जब आप हमारे सेवदारों को संपत करते हैं तो वो आपको मिठाई का भोग लाने के लिए आपको प्रेरित करते हैं और हम यहीं मानते हैं कि देखिया हमने जिन भी भगवान की मूर्तियों को यहाँ पर इस्थापि जित रूप से अपने जीवन में सुख, शांती, सम्विर्थी को प्रात जरूर करेगा तो हमारे शनी पीट मंदिर में आकर आप हमारे भगवान जी का दर्शन जरूर करें हम से अपनी परेशानी जरूर शेयर करें यह चीज़े बाकी जोतेश केंद्रों में नहीं होती वह इदम ट्रांस्परेंट है हमारे शनी पीट मंदिर से जुड़े हुए भक्तों को जब भी फायदा होता है वो अपने एक वीडियो बना कर हमें बेचते हैं और तो वीडियो समय समय पर हमारे चैनल पर आता है हम अपने शनी पीट मंदिर का एड्रस है जो वो खुले रूप से उसका पचार करते हैं क्योंकि हमें कोई डर नहीं है हमें कोई गलत काम नहीं किया हमेशा लोगों की मदद करने की कोशिश की है तो इसलिए भगवान की विशेश क्रिपा हम पर भी बनी होई है तो ऐसे ही जब कभी आप हमारे शनी पीट मंदिर से जोड़ेंगे तो यही से मनुभव आपको भी होंगे अपनी जीवन में बदलाव आपको जरूर दिखाई देगा अपनी परेशानी का समयधान आपको जरूर मिलेगा और हम लगातार आपके साथ जोड़े रहेंगे जब तक आपकी परेशानी दूर ना हो जाए आपकी परेशानी को दूर करने के ल पुजन किया महायग्य में बहुत सारे भक्त आये उन्होंने अपने नाम से आहुतिया प्रदाने की और जो भक्त नहीं आये उन्होंने कीवल अपने नाम भेजे तू भी उन नामों के साथ उनके गूत्र के साथ उनके स्थाने के साथ हमने आहुतिया प्रदाने की और प्रभ साल 2024 में इनके कश्टों को दूर करें तो हमेशा हमारे शनी पीट मंदिर इसी भाव से यहाँ पर सभी काम संपन होते हैं तो कोई भी पीड़ा हो, कोई भी कश्टों एक बार हमारे शनी पीट मंदिर से जरूर जुड़े आपको अपनी परिशान्यों का समाधान जरूर मिलेगा चलिए, अब मैं बात करना चाहूंगा उन दर्शकों की जो साल 2024 में शेर मार्केट में निवेश करना चाहते हैं या फिर आप लॉट्री का टिकेट खरीट के एक बड़ा इनाम जीतना चाहते हैं तो देखे दर्शकों, आपके लिए सबसे जो अच्छा समय रहेगा जिस समय पर लॉट्री जीतने के सबसे जादा प्रबल संभावना है या शेर मार्केट में सबसे अधिक मुनाफ़ा हो सकता है वो है एक तो जनवरी का समय और दूसरा अपरेल एंड से लेके मई मध्य का समय इस बीच में किया गया शेर मार्केट में निवेश्ट या खरीदा हुआ लॉट्री का टिकेट आपको कोई इनाम जितना सकता है या फिर शेर मार्केट में बड़ा मुनाफ़ा होने की संबावना मुझे दिखाई दे रही है इसके लिए तीन ग्रेहों का मैंने विशलिशन किया है शनी, बुद्ध और शुक्र ग्रेह इन तीनों का विशेश आशिरवाद रहेगा, विशेश क्रिपा रहेगी तो शेर मार्केट में या फिर लॉट्री का टिकेट खरीद कर आप कुछ बड़ा जीच सकते हैं इनको मजबूत करने के लिए अगर आप नियमित रूप से शेर मार्केट में पैसा लगाते हैं तो मेरी आपको सला होगी कि अपने हाथ में एक विशेश लक्षमी बाजुबंद आप जरूर धारन करें इस लक्षमी बाजुबंद में शनी, बुद्ध और शुक्र ग्रह से सम्मंदित रतन जो हैं तीन दिन की मंत्र पूजा और साधना करने के पश्चात जड़े जाते हैं और आपके नाम से ही ये बाजुबंद तयार होता है आपके घर में सदैव वरकत हो, धनी की कभी समस्या न हो, मालक्षमी की हमेशा कृपा बनी रहे इसके लिए इसमें एक दिव्य करक कोडी भी है इनको एक ही बाजुबंद में साधकर हम आपको आपके राइट हैंड में पहनने को देते हैं और जब आप उसे पहनेंगे तो निश्चित रूप से आपको फायदा जरूर होगा इन ग्रेहों की विशेश क्रिपा जरूर बनेगी आपके घर में बरकत जरूर होगी तो कोई भी कर्ज की समस्या और बरकत की समस्या और शेर मार्केट में पैसा लगाते हो तो कन्या राशी वालों को ये लक्षमी बाजुमन जरूर धारण करना चाहिए और अगर उसे आप हमारे शनीपीठ मंदिर से प्राप्त करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर आ रहे हैं नमरों कर संपर्ट कर सकते हैं देखे भकड़ों मिलते जुलते नामों से आपको सावधान रहने की जरूरत है ये लक्षमी बाजुबंध हमने विशेश रूप से वर्षों की तपस्या करके वर्षों की साधना करके पहुत सारी रीडिंग करके हमने इसको तयार किया है उन रतनों का चुनाव किया है जो आपको पाइदा पहुचाएंगे इसलिए इस बाजुबंध से मिलते जुनते नामों से सतर करेने की जरूरत है आपको लक्षमी बाजुबंध केवल और केवल हमारे शनीतित मंदिर से ही प्राप्त हो सकता है चले दर्शकों अब अन्त में मैं बात करना चाहूंगा उन कन्या राशी वाले दर्शकों की जो कि विदेशों में वास करना चाहते हैं foreign visa के लिए apply करना चाहते हैं या PR या permanent residency के लिए आप लोग apply करना चाहते हैं उन लोगों के लिए सबसे जो अच्छा समय है वो यहाँ पर मई से जून के बीच का मुझे दिखाई दे रहा है जब उनकी application accept होने के सबसे ज़्यादा chances है विदेशों में उन्हें नौकरी मिल सकती है तो इस समय पर अगर आप apply करते हैं इस हिसाब से आप तयारी करते हैं कि भाई मुझे मई जून में apply करना है PR के लिए, visa के लिए, jobs के लिए तो आप के लिए सबसे अच्छा रहेगा उस समय पर तीन ग्रहों की विशेश क्रिपा आप पर बनेगी कौन से हैं वो एक तो है हमारे बुद्ध देवता, दूसरे सूर देवता, तीसरे मंगल देवता इन तीनों ग्रहों का आशिरवाद रहेगा तभी आप विदेशों में काम कर सकते हैं या विदेशों में वास्क कर सकते हैं तो इसलिए मैंने आपके लिए वो तारीके बता दी हैं वो महीना बता दिया है जब सबसे प्रबल चांसे बन रहे हैं इसके बाद भी आपको एक बार मेरी वेबसाइट शनीटेंबल.com slash lucky dash calendar को विजिट करना चाहिए और वहां पर आपको दिखाई देगी वो तारीके वो डेट्स जब PR या वीजा की application या फिर आपको विदेशों में जॉब करने की interviews के लिए अपियर होना चाहिए उसके लिए कौन सी वो शुब तारीके हैं वो आपको मेरी website पर दिख चाहेंगी तो उसे जरूर विजट कीजेगा link description में भी दिया है comment section में भी दिया हुआ है चली दर्शकों आज के इस वीडियो को यहीं पर विराम देना चाहूंगा आशा करता हूँ यह वीडियो आपको अत्यांत पसंद आया होगा इस वीडियो को like जरूर कीजेगा हमारे चैनल गुरु रजनी शुषी जी पर समय समय पर ऐसे वीडियो आते रहते हैं जो कि आप सभी दर्शकों को guide करते हैं कि कैसे वैदिक जोतिश को अपनी जीवन में अपना कर आप अपनी जीवन को परिवर्तित कर सकते हैं हमारे सनातल हिंदु धर्म में हमारे वैदिक जोतिश में अपार संभावनाएं हैं आपकी परिशानियों को दूर करने की, आपके जीवन के कश्टों को दूर करने की, तो एक बास वैदिक जोतिश को अपने जीवन में मौका जरूर दे, उसे जरूर आजमाए, निश्चित रूप से कभी रिगरेट नहीं होगा, हमेशा आपको केवल और केवल सुख, शान्ति और सम्रिद्धी की साथि जरूर होगी, बाकी हम समय समय पर हमारे जो शनी पीठ मंदिर से जुड़े हुए, सभी जो 24 लाग के करीब आप सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं, या फिर जो हमारे साथ परिवार जुड़े हुए हैं, आप सभी जिनका विश्वास हमारे शनी प जबी भी आपको पता लगे, तो चाहें अगर आप पर्सनली आ सकते हैं, तो हमारे शनी पीठ मंदिर में आके आप भाग लें, या फिर ओनलाइन माध्यम से अपनी आउती जरूर पतार करें, आशा करता हूँ, साल दोहजार चौबेस आपके लिए मील का पत्थर साबित हो हर मनों कामना आपकी जरूर पूरी हो, इसी के साथ मैं स्वामी राजशी अब आप लोगों से विदा लेता हूँ, मुलाकात होगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जैशनते